नमस्कार, आप देख रहे हैं JANBHAWANA TIMES, आपके साथ मैं हूं अंकिता। अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के नाम एक और उपलब्धि जुड़ गई है। नासा ने spacex Crew-6 Mission की सफल लॉन्चिंग की है। spacex फॉल्कन 9 रॉकेट यानी कि ड्रैगन एवेंडर ने अमेरिका में फ्लोरिडा के कैनेडी स्पेस सेंटर नवंबर 39 ए से गुरुवार देर रात एक बजकर पैंतालीस मिनट पर यानी भारतीय समय अनुसार गुरुवार दोपहर को करीब सवा बारह बजे लॉन्च किया। spacex का फॉल्कन 9 रॉकेट 4 अंतरिक्ष यात्रियों को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पहुंचाएगा। ये एलन मस्क के spacex की छठी ऑपरेशनल क्रू फ्लाइट है। इसमें नासा के 2, रूस के 1 और यूएई का एक अंतरिक्ष यात्री शामिल है। लॉन्चिंग के बाद अंतरिक्ष यात्रियों को अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन यानी कि आईएसएस पहुंचने में लगभग 25 घंटे का समय लगेगा। एस्ट्रोनॉट्स का ये क्रू 6 महीने तक आईएसएस पर रहेगा। यहाँ चारों astronauts heart muscle tissue, microgravity में ह्यूमन सेल और टिश्यू को प्रिंट करने में सक्षम बायोप्रिंटर की टेस्टिंग करेगा। साथ में ड्रग मैन्युफैक्चरिंग तकनीक पर भी शोध करेगा। क्रू 6 मिशन के चारों एस्ट्रोनॉट्स में नासा के अंतरिक्ष यात्री स्टीफन बोवेन और वॉरेन वुडी होबर्ग शामिल हैं। तो वहीं यूएई के अंतरिक्ष यात्री सुल्तान अल नियादी और रूस के अंतरिक्ष एजेंसी रोस्कोस्मोस के कॉस्मोनॉट एंड्री फेडेएव भी हैं। अल नियादी यूएई के चौथे और लॉन्ग टर्म के स्पेस मिशन पर जाने वाले यूएई के पहले अंतरिक्ष यात्री बनेंगे। उन्हें Mohammed bin Rashid space centre के नासा और एक्सिओम स्पेस के बीच हुए एक समझौते के तहत चुना गया है। अमेरिका रूस के बीच राजनीतिक तनाव के बावजूद इस मिशन में रूस की अंतरिक्ष एजेंसी रोस्कोस्मोस के भी एक एस्ट्रोनॉट शामिल हैं। दरअसल अमेरिका रूस के बीच एक समझौते के तहत अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री सोयुज कैप्सूल पर सवार होंगे, जबकि रूसी अंतरिक्ष यात्री क्रू ड्रैगन की सवारी करेगा। क्रू 6 जब अंतरिक्ष स्टेशन पर पहुंचेगा तो क्रू 5 के अंतरिक्ष यात्री निकोल मान, जोश कसाडा, जॉक्सा के कोइची वाकाटा और Roscosmos cosmonaut Anna Kikina SpaceX Endurance अंतरिक्ष यान से वापस लौट आएंगे। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए JANBHAWANA TIMES के साथ। नमस्कार।